इस रेसिपी को बनाने के लिए ना ही आपको मार्फिर चानल है और ना ही उलेक तर खर्चार करना है हाई आपको मार्फिर चानल टेस्टी फूर्ट दोस्तों सूजी बेशन और काली कालवात अपने बहुत बार खाया हुद्दा पर क्या कमी कीवूंगे आटे कालवा ट्राइब किया है इस वीडियो को बिना इसके करें आपकी देखें कि कैसे मज़ेदा सहर्वात तयार होता है हो भी बहुत ही काम खर्चे में है दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है चैनल पे नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर चारूर करें चलिए अब बज़ेदार रेसी शुरू करते हैं दोस्तों आटे का हलबा बनाने के लिए हम सबसे पहले एक जर्चयन डालें पर एक लाटे नत्यार में चासली को फसक्राइब निसने कंजा ऊRe sawn और जब इसका उबाल आ जाएगा तो हमसे बंद कर देंगे क्योंकि हमें एक तार या दो तार वाली चास्नी नहीं बनानी है तो अब हम ग्यास को बंद कर देते हैं इसको हम निकाल लेंगी और इसमें धक्कन मार देंगे ताकि ठंडा रहा है अब मैंने वापस से गैस पर कड आटे को हम थोड़ी देर भूल लेंगे इसे हमें ड्राइज ही रोष्ट करना है कितनी लोग करते हैं कि घीमें से रोष्ट करते हैं अब इस त्रीकी से युश्ट करेंगे ना वह Northern यह इसे तरीकी से थोड़ी दर इसको रोष्ट कर लेते हैं जब तक इसनलसे अच्छी से कि अपने भुदूारे का हलो खाया ही तो एक तरीकी से बनाओगे आठीके से बमा इंगिध्येंश लाओ से घ्राकरे के नहीं लाकिर popular और जो आपके जन्मा अभीवर रहता है न समान बस पूरी चीजों से आपको इसे बनाना है यह देखिए अब आटा हमने भूल लिया है तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे बर्तन में निकाल लेते हैं अब मैंने गैस पे फिर से कड़ाई रख रही है और इसमें मैं रख रही हूं एक कप घी जिस कप से आटा और चीन ली थी उसी कप से मैं ने खी भी लिया है अगर आप घी ज्यादा आप खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप घी की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं अब घी किसमिस भी ले सकते हैं उन्हें पर थोड़ा पहले भूलें से इनके साथ नहीं भूलना है और अब हम इन निकाल लेते हैं अब इस घी में हम अपने आटे को दुबारा से भूल लेंगे लिए उखी के साथ तरीके से हल्वा गुनाएंगे ना बहुत ही टेस्टी होगा बार आटे को निया लिए दुसरी बार आटे को गी में रोस्ट कर लेना है थी दम गुरुद्वाले वाला टेस्ट आता है भूडरी देर हलके आज हम इस तरीके से भी आटे को भूलन लेते हैं इस देखिये प्रेंट्स अब हमने आटे को अगी के साभ अच्छे से एकदम भूल कर लिए थोड़ा सा मनि पहले भी भूना था थोड़ा ने डालेंगे फानी केर पली होके डालिए दो आराम आरम से डालिए इसको चला पर रें ताकि इसमें खुटलिया ना बने इस तरीके से इसको चलाते रहें आठा एकदम जल्दी से पानी को एब्सॉब कर लेता है और हमारे हम से इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे तेखे फ्रेंस अब यह थोड़ा थोड़ा करके ड्राय होने लगा है भी उनको गैस को बंज नहीं करना है सउफ्ट सा हल्वा बनके तयार हुआ है इस में डालूंगे कट हुए ड्रायपूर्ट इस तरीके से इंको गट कर लिया है इस सदी तरीके से अप्सिनल है पसंद तो डाली और नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हैं इच्छे से मिला लेते हैं यह दो सारे तब से ड्राय होने को लगा है तो अब मैं डाल हुगी हो जाँ कि इसे क्या हुआ कि सॉप्ट हो जाए का फिर से इस परीके से चला लेते हैं जो दो धी कि फिर से सॉफ्ट होने लगा है हमारा के अब हम गैस को बन कर कर देते हैं और इसे हम गर्मा गरम सर्फ करते हैं चलिए दोस्तों गर्मा गरम से सर्फ कर लेते हैं इस सर्फ भी आप भी बनाई है हेल्दी आटे का हल्वा और सर्व्दियों का मजा लेजिए मजा करने सर्फ करा दो Σर्छ कर दोस्तों में इस सर्फ कर!